NTV Time, जनता की बात, जनता के साथ।
जीजा की प्रताड़ना से परेशान होकर साले ने जीजा को दी दर्दनाक मौत। संजीवनी नगर थाना क्षेत्र के चंदन कॉलोनी फूलसागर तालाब के पास नाले के किनारे लाश मिलने के मामले में पुलिस ने मृतक के साले को गिरफ्तार किया। एक दिसंबर के दरमियान रात युवक केसरी सेन की हत्या कर उसका शव नाले में फेंकने का मामला प्रकाश में आया था। पुलिस ने मृतक के साले रवि सेन को इस हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया। जानकारी के मुताबिक मृतक केसरी सेन पिछले तीन महीनों से अपने साले रवि सेन के घर के पास किराए के मकान में रह रहा था। वो अक्सर शराब पीकर अपनी पत्नी और साले को परेशान करता था, जिससे परिवार में आए दिन झगड़े होते रहते थे। इन झगड़ों और मानसिक प्रताड़ना से परेशान होकर रवि ने अपने जीजा को मारने की योजना बनाई। घटना के दिन रवि ने केसरी को शराब पिलाई और बातचीत के बहाने अपने घर पास ले गया। वहां उसने हथौड़ी से उसके सर पर आठ बार हमला कर उसकी हत्या कर दी। हत्या के बाद उसने शव को सड़क के किनारे नाले में फेंक दिया। पुलिस को सूचना तब मिली जब मृतक की पत्नी ने अपने पति के लापता होने की रिपोर्ट दर्ज करवाई। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर जांच शुरू की, जिसमें dog squad, forensic team, FSL और क्राइम ब्रांच की टीमों को भी शामिल किया गया। घटनास्थल पर खून से सने पत्थर बरामद हुए, जिससे ये पुष्टि हुई कि हत्या वही की गई थी। नाले में पड़े शव को जंगली सुअर खा रहे थे, जिससे शव बुरी तरह शत वक्षत हो गया था। इस निर्मम घटना ने पूरे इलाके में सनसनी फैला दी। पुलिस की पूछताछ में आरोपी रवि सेन ने अपना गुनाह कबूल कर लिया। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज कर उसे हिरासत में ले लिया है। जबलपुर से संजय चौरसिया की रिपोर्ट। जबलपुर से संजय चौरसिया के साथ मनीष एक्का की रिपोर्ट।
नवंबर और एक दिसंबर के दरमियानी रात एक व्यक्ति संजीवनी नगर थाने का रहने वाला केसरी सेन, उम्र इसकी करीब पचपन वर्ष थी, इसका शव उसके निवास के पास ही चंदन नगर क्षेत्र में चौराहे पर मिला था और उसका केसरी सेन मृतक का जो सिर है वो बुरी तरीके से कुचलने के बाद पूरा खाया हुआ प्रतीत हो रहा था, जो बहुत ही विभत्स लग रहा था और इस जघन्य हत्याकांड से पूरे क्षेत्र में सनसनी फैल गई थी। पुलिस के द्वारा उस व्यक्ति के बारे में पता किया गया, मृतक के बारे में, तो पता चला कि वो एक मज़दूर था और कोई बहुत उसके दोस्त और दुश्मन नहीं थे। और ये ज़रूर पता चला था कि उस क्षेत्र में सुअर बहुत थे, तो संभवतः ये उसकी मृत्यु होने के बाद सुअरों के द्वारा उसके सिर के हिस्से को खा लिया गया था, जिससे वो बहुत ही अजीब दृश्य दिख रहा था। थाना संजीवनी नगर और क्राइम की टीमों ने लगातार मिलकर काम किया। लगा भी था कि ये कुछ पारिवारिक या आपसी कोई रंजिश का पुराना मामला होगा। उसके दोस्त, उसके परिवारों सभी से पूछताछ करी गई और इसमें फिर उसका सगा साला और उसकी साले की पत्नी, ये दोनों ही मुख्य आरोपी मिले हैं, जिन्होंने पूछताछ में स्वीकार किया है कि इस हथौड़े से उन्होंने उसको वार करके उसको मार डाला था।
सर घटना की कोई
घटना की वजह बहुत स्पष्ट सामने आ गई थी कि ये जो मृतक था ये शराब पीने का आदी था और उसी मोहल्ले में इसका ये साला रहता था, तो अक्सर ही उनके घर में जाके उनके साथ गाली गलौज करना, उनके घर में जो रिश्तेदार के लोग आते थे आस पड़ोसी, उन सबसे गाली गलौज करना, इस तरह से ये बहुत ज़्यादा प्रताड़ित हो गया था। जो मृतक है उसकी पत्नी के साथ भी ये बहुत ज़्यादा गाली गलौज मारपीट करता था। तो इन सबसे त्रस्त होकर घटना की रात में भी इसने यही किया था। तो आरोपी ने बताया कि उससे क्षुब्ध होकर फिर मैंने ये घटना कर दी थी।
सर किस चीज़ से इस घटना को अंजाम दिया?
इसने एक ये भारी हथौड़ा ये जो रखा हुआ आप देख रहे हैं जब्त किया गया है, इससे ही उसके सिर में सामने से वार किए थे और फिर वहीं नाली में फेंक दिया था, तो उसको जब्त करा गया है।